Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 2nd of July 2023. तो गाइस आज है तारीख 2 जुलाई 2023 और है संडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है सतपुरा टाइगर रिजर्व को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2015 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, मॉडर्न साइंटिफिक रिसर्च के कॉन्टेक्स्ट में आपको एक चीज़ दी गई है जिसका नाम है ice cube. Ice cube basically एक पार्टिकल डिटेक्टर है जो कि साउथ पोल में लोकेटेड है। तो इसी आइस क्यूब के बेसिस पर आपको तीन स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो ये आइस क्यूब है जो कि एक पार्टिकल डिटेक्टर है, it is the world's largest neutrino detector encompassing a cubic kilometre of ice. Second statement, it is a powerful telescope to search for dark matter. Third statement, it is buried deep in the ice. तो इन तीनों स्टेटमेंट्स के बेसिस पर बताओ कौन सा सही है। नीचे आपको ऑप्शन दिए गए हैं, option A one only, option B two and three only, option C one and three only, या फिर ऑप्शन डी तीनों के तीनों सही हैं। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय the way, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। दोस्तों ये टॉपिक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से चीज़ों को सुनना, क्योंकि इस टॉपिक को आप लोग जीएस पेपर नंबर वन के अंदर जो एक टॉपिक है मिनरल एंड एनर्जी रिसोर्सेज, वहाँ से लिंक कर सकते हो। साथ ही साथ में GS paper number two government policies and interventions के साथ में भी आप इसको लिंक कर सकते हो। तो हमारी सरकार ने अभी थर्टी क्रिटिकल मिनरल्स की पहचान की है, यानी कह सकते हो तीस क्रिटिकल मिनरल्स की एक लिस्ट तैयार कर ली गई है कि इंडिया को मेनली इन थर्टी क्रिटिकल मिनरल्स की आवश्यकता पड़ती है। क्या होते हैं क्रिटिकल मिनरल्स, सारी चीज़ें एक एक पॉइंट करके हम लोग क्लियर करेंगे।
और बोला जा रहा है कि इन्हीं थर्टी क्रिटिकल मिनरल्स के दम पर, इन्हीं के बेसिस पर भारत जो है आत्मनिर्भर सेल्फ रिलायंट बनता हुआ नजर आएगा। अब ये क्या है पूरा मैटर, इसको डिस्कस डिटेल में करने से पहले मैं आपको कुछ सोर्सेस दिखा देता हूँ। जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे पिछले दो तीन दिनों से लगातार इसके बारे में डिस्कशंस हो रहे हैं। इंडियन एक्सप्रेस ने इसको बहुत डिटेल से पब्लिश किया है, क्योंकि मैंने यहाँ पे जो डेटा यूज़ किया है, जो आगे मैं आपको दिखाऊंगा, वो मेनली इंडियन एक्सप्रेस से कवर किया गया है। उसके बाद आप वेरियस न्यूज़ आर्टिकल्स देख पा रहे होंगे, जैसे यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है India's government list thirty critical minerals in clean energy push. बस करना क्या है, स्क्रीन पर नीचे देखना, सारा डेटा आपको स्क्रीन के नीचे में अवेलेबल करवा दिया गया है। तो कॉन्टेक्स्ट आप समझ ही चुके हो कि जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ माइंस है, जो कि हमारी सरकार के अंडर में आती है, इन्होंने हाल ही में एक लिस्ट तैयार की है क्रिटिकल मिनरल्स फॉर इंडिया की, और इस पूरे रिपोर्ट को प्रिपेयर किया गया है पूरी की पूरी एक एक्सपर्ट टीम के माध्यम से, और उस एक्सपर्ट टीम को इकट्ठा किया या उसको बनाया था हमारी मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने। तो इस रिपोर्ट ने आइडेंटिफाई किया है कि भारत के लिए, भारत की इकॉनमी के लिए कौन-कौन से क्रिटिकल मिनरल्स हैं जो कि हमें रेगुलर बेसिस पर जिनकी आवश्यकता होती है, जिससे हम लोग नेट ज़ीरो एमिशंस को या फिर कह सकते हो अपने देश से पॉल्यूशंस को ख़त्म कर सकते हैं। ठीक है, आप समझते हैं कि पहली चीज़ ये क्रिटिकल मिनरल्स होते क्या हैं। अब क्रिटिकल मिनरल्स को भी समझने से पहले समझो मिनरल्स क्या होते हैं। देखो मिनरल्स जो ये खनिज होते हैं ना, ये नेचुरल सब्सटेंस हैं जो कि हमारे जियोलॉजिकल प्रोसेसेस से बनकर निकलते हैं। इनमें अपने आप में एक केमिकल कंपोजिशन, इनकी अपने आप की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं। कुछ मिनरल्स हमारे मेटेलिक होते हैं, कुछ नॉन मेटालिक मिनरल्स होते हैं। वो उनका जो करेक्टरिस्टिक्स है, उनके नेचर है, उसके ऊपर डिपेंड करता है। एग्जाम्पल एग्जाम्पल यह है कि जब हम बात करते हैं मेटेलिक मिनरल्स की, तो मेटेलिक मिनरल्स वो मिनरल्स होते हैं जिनके अंदर मेटल्स पाए जाते हैं। आयरन, कॉपर, गोल्ड, सिल्वर, ये सबसे बड़े एग्जाम्पल आपको देखने को मिल जाएंगे मेटेलिक मिनरल्स के। सेकंड, नॉन मेटेलिक मिनरल्स वो होते हैं जिनमें ये मेटल्स नहीं होता है, सिंपल सी बात है। अब जिनमें मेटल्स नहीं होता है तो जैसे एग्जाम्पल लाइमस्टोन हो गया, ठीक है, कोल हो गया, मीका हो गया, जिप्सम हो गया, ऐसी और भी कई सारी चीज़ें हैं। तो ये हमारे खनिज हो गए, ये मिनरल्स आपको समझ में आया। अब इन्हीं मिनरल्स के अंदर से एक और सेक्शन निकलता है जिसको हम लोग क्रिटिकल मिनरल्स बोलते हैं। क्रिटिकल मिनरल्स वो मिनरल्स होते हैं जो भी किसी भी देश की नेशनल सिक्योरिटी के लिए, उस देश की सुरक्षा के लिए, उस देश की इकोनॉमिक डेवलपमेंट यानी जो उसकी अर्थव्यवस्था है उसकी विकास के लिए यूज़ किए जाते हैं। और अगर इन मिनरल्स की अवेलेबिलिटी नहीं होती है, ये मिनरल्स अगर नहीं पाए जाते हैं, तो इससे कहीं ना कहीं सप्लाई चेन में एक डिसरप्शन आएगा। इससे देश भर में, और देश भर में क्या दुनिया भर में अगर सप्लाई चेन कम होगा तो इससे बहुत बुरा इम्पैक्ट पड़ना शुरू हो जाएगा पूरे दुनिया भर की इकॉनमी के ऊपर में। कैसे, वो सब कुछ आगे आपको पता चलता रहेगा। नाउ अभी क्या होता है ना कि अलग-अलग देश जो हैं उन्होंने अपनी खुद की लिस्ट जारी कर रखी है कि जैसे यूएसए को इतने मिनरल्स की, इतने क्रिटिकल मिनरल्स की आवश्यकता पड़ती है।
जापान को इतने क्रिटिकल मिनरल्स की आवश्यकता पड़ती है। तो इन देशों की अपनी खुद की लिस्ट है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, फॉर एग्जांपल यूएस, यूएस ने टोटल 50 क्रिटिकल मिनरल्स को डिक्लेयर कर रखा है कि ये क्रिटिकल है यूएस के लिए, यूएस की नेशनल सिक्योरिटी के लिए, उसके इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। वैसे मिनरल्स कई सारे, लेकिन ये 50 मिनरल्स यूएस के लिए इंपॉर्टेंट है, ये यूएस ने आइडेंटिफाई किया। फिर जापान ने आइडेंटिफाई किया कि जापान के लिए 31 मिनरल्स, इनमी मिनरल्स में से 31 मिनरल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, उनकी इकॉनमी के लिए बहुत ज़रूरी हैं। यूके ने यानी यूनाइटेड किंगडम ने 18 मिनरल्स को क्रिटिकल ठहराया कि वो 18 मिनरल्स इनकी नेशनल सिक्योरिटी और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए इंपॉर्टेंट है। मिनरल्स तो बहुत सारे हो गए, उनमें से क्रिटिकल मिनरल्स जो कि अति आवश्यक हो जाएँ, ठीक है। फिर उसके बाद में यूरोपियन यूनियन ने अपने 34 मिनरल्स की लिस्ट बना रखी है, कनाडा ने 31 मिनरल्स की लिस्ट बना रखी है। सभी देश ने अपने अपने लिस्ट को तैयार कर रखा है। अब इंडिया भी अपनी लिस्ट के साथ में आ चुका है। भारत ने भी 30 क्रिटिकल मिनरल्स बता दिए, 30 मिनरल्स बता दिए जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं भारत की नेशनल सिक्योरिटी प्लस हमारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। समझ गए, आसान था बिल्कुल। अब बात करते हैं इंडिया ने कौन कौन से क्रिटिकल मिनरल्स को आइडेंटिफाई किया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत ध्यान से सुनना। जो एक्सपर्ट कमेटी तैयार की गई थी मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंडर में, उन्होंने 30 क्रिटिकल मिनरल्स को भारत के लिए आइडेंटिफाई किया है और उन 30 क्रिटिकल मिनरल्स के जो नाम है वो ये लिखे हुए हैं, आपने ज़रूर से पता होना चाहिए। लेकिन करना क्या, अब ऐसे याद तो रख नहीं पाओगे, एग्जाम से पहले एक बार नज़र डाल के जाया जा सकता है इसके ऊपर, क्योंकि एक रेलिवेंट टॉपिक है। इसको अलग से मतलब जो हमारा जो, जो नोट्स वगैरह फॉर्मेशन करते हो ना, देखो यहाँ पे नोट्स बनाने का एक तरीका होता है। कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं कि जो आप कितनी बार भी रिवाइज कर लो या याद नहीं रह सकते, या जैसे ये चीज़ें हैं 30 मिनरल्स, ये याद नहीं रख पाओगे, मुझे पता है, ठीक है। तो ये टॉपिक क्या होते हैं, एग्जाम जब है आपका उससे एक दिन पहले देखने वाले टॉपिक्स होते हैं, तो उसकी लिस्ट एक अलग होती है, उसकी लिस्ट अलग बनानी पड़ती है। ये यहाँ पर एक तरीका होता है, बेहतरीन तरीका। अब एग्जाम से पहले आप तुरंत पढ़कर जाओगे, थोड़ा बहुत आपको याद रहेगा, आप अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आराम से आप लगा पाओगे। जैसे जी ट्वेंटी कंट्रीज़ को लेकर सवाल पूछ लिया गया था कि जी ट्वेंटी कंट्रीज़ में से कौन, मतलब आप आपको पूरे के पूरे 19 कंट्रीज़ और एक यूरोपियन यूनियन के बारे में पता होना चाहिए था, ठीक है। वैसे आप पढ़ते रहते हो, काफ़ी लोगों को इसके बारे में पता है, ट्रिक्स वगैरह लगा लेते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ कि एक और बड़ी ट्रिक की कि आपने एग्जाम से पहले थोड़ा बहुत इस चीज़, इस चीज़ के बारे में पता होना चाहिए। अब वो 30 क्रिटिकल मिनरल्स कौन कौन से हैं, फटाफट एक बार नाम देखते हैं। Antimony, beryllium, bismuth, cobalt, copper, gallium, germanium, graphite, hafnium, indium, lithium, फिर उसके बाद में molybdenum, then niobium, nickel, PGE, phosphorus, potash, REE, rhenium, silicon, strontium, tantalum, फिर उसके बाद में tellurium, tin, titanium, tungsten, vanadium, zirconium, selenium and cadmium.
ये इंडिया के लिए थर्टी क्रिटिकल मिनरल्स की कैटेगरी में रखे गए हैं। इसके अलावा जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ माइंस है ना, इन्होंने एक बात और बोली है कि हमारे लिए इन क्रिटिकल मिनरल्स के लिए एक अलग से बॉडी होनी चाहिए जिसका नाम होगा centre of excellence for critical minerals. इस, इस नाम की एक जो बॉडी है वो बनानी चाहिए, ऐसा खुद एक कमेटी ने रिकमेंड किया। अब क्या बात की जा रही है कि जो ये सेंटर ऑफ एक्सीलेंस आप बनाओगे ना, ये बॉडी क्या करेगी, इन क्रिटिकल मिनरल्स की लिस्ट को अपडेट करती रहेगी। जैसे अभी तो टोटल थर्टी क्रिटिकल मिनरल्स हैं, अब मान लो आने वाले समय पर इंडिया को किसी और मिनरल्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है तो एक नए मिनरल्स को इस लिस्ट में ऐड कर दिया जाएगा। ठीक है, तो टाइम टू टाइम लिस्ट को अपडेट करने के लिए एक अलग से बॉडी होनी चाहिए। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर इतने सारे कंट्रीज़ क्रिटिकल मिनरल्स के ऊपर पड़े हुए हैं, क्रिटिकल मिनरल्स की इंपॉर्टेंस क्या है, इसका महत्व क्या है आखिरकार? नंबर वन इंपॉर्टेंस वो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट। हमारी जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं, high tech industries, electronics, telecommunication, transportation, defence sector हो गया, ये हर चीज़ें मिनरल्स के ऊपर बहुत ज़्यादा भारी मात्रा में डिपेंडेंट हैं। क्रिटिकल मिनरल्स बहुत ज़रूरी हैं ग्रीन टेक्नोलॉजीज़ के लिए भी, जैसे solar panels, wind turbines, batteries, electric vehicles. अब बैटरीज़ के अंदर में लिथियम चाहिए, लिथियम क्या है, क्रिटिकल मिनरल है, समझ रहे हो। सेमीकंडक्टर चिप चाहिए उसके लिए जर्मेनियम है, बाकी सारी चीज़ें हैं। तो ये आप समझ पा रहे होंगे कि क्रिटिकल मिनरल्स हमारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए सबसे पहली चीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और इसी से ही जॉब ग्रोथ, ठीक है, जॉब मिलेगी क्योंकि ऑब्वियसली बात है जो हमारी इंडस्ट्रीज़ हैं उनके पास से मिनरल्स आएगा, इससे यहाँ पे प्रोडक्शन के बेसिस पर job growth, income generation, innovations होते हुए नजर आएंगे। सेकेंड इंपॉर्टेंस होगा नेशनल सिक्योरिटी। जो ये मिनरल्स हैं ये हमारे देश की सुरक्षा के लिए भी इंपॉर्टेंट है। आप कहोगे ऐसा कैसे? देखो, किसी भी देश का जो डिफेंस सेक्टर है, ऑब्वियस ही बात है वो उस देश की सुरक्षा करता है। भारत के पास में कितने हथियार हैं, कितने एयरक्राफ्ट्स हैं, ये सारी चीज़ें हैं, है ना, वो हमारा डिफेंस सेक्टर में आता है। एरोस्पेस सेक्टर, भारत की न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, स्पेस सेक्टर, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी देश की सिक्योरिटी के लिए। और ये हाई क्वालिटी के सेक्टर्स जो है ना, ये पूरी तरह से मिनरल्स के ऊपर डिपेंडेंट हैं। यहाँ पर इन क्रिटिकल मिनरल्स का बहुत ज़्यादा यूज़ है। तो डिफेंस के बेसिस पर पूरी तरह से तैयार होने के लिए या किसी भी देश को सेल्फ रिलायंट बनने के लिए, आत्मनिर्भर बनने के लिए इन मिनरल्स के अंदर में रिच होना ज़रूरी है। और इंडिया अभी कई सारे क्रिटिकल मिनरल्स को इंपोर्ट करता है। हमारी जो डिपेंडेंसी, हमारी जो निर्भरता है अलग-अलग देशों के ऊपर में, वो थोड़ी सी ज़्यादा भी देखने को मिलती है इन, इन मिनरल्स को लेकर। फिर उसके बाद में नेक्स्ट इंपॉर्टेंस है एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी। अब क्या है कि ये मिनरल्स का यूज़ आप क्या कर सकते हो, एनवायरमेंट सेक्शन में जो हमारा पोल्यूशन उसको कंट्रोल करने के लिए भी किया जा सकता है।
भारत आज के समय पर बहुत ज़्यादा पोल्यूशन पैदा कर रहा है, ग्रीन हाउस गैस एमिशंस हो रहे हैं, फॉसिल फ्यूल्स के ऊपर हमारी डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा है, कोयला लगातार यूज़ कर रहे हैं, कोयला जलाया जा रहा है लगातार, इससे कार्बन एमिशंस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो हमने एक तरफ दूसरी तरफ हमने एक प्रॉमिस कर रखा है दुनिया भर में कि 2030 तक, 2030 तक कार्बन एमिशंस को कम करना शुरू कर देंगे। 2070 तक क्या होगा, हम नेट ज़ीरो एमिशन की तरफ बढ़ जाएंगे। 2070 के बाद से इंडिया कोई पोल्यूशन पैदा नहीं करेगा। इस प्रकार के बड़े बड़े हम लोगों ने अपने जो ग्रीन जो टारगेट्स हैं वो हमने रख रखे हैं। बट ये चीज़ें कैसे हो पाएंगी पॉसिबल? ये चीज़ें तभी पॉसिबल हो पाएंगी जब इन क्रिटिकल मिनरल्स का हम अपने इस सेक्टर में यूज़ करेंगे। फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हो गए, है ना, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर सेक्टर से पोल्यूशन ख़त्म करने के लिए आपने बैटरी वाले व्हीकल्स को यूज़ करना है, उसके लिए अगेन क्रिटिकल मिनरल्स का इंपॉर्टेंस है। ये मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर समझा रहा हूँ, ठीक है। तो ये इसके इंपॉर्टेंस समझ में आ गया। अब बात है चैलेंजेस की। क्या क्रिटिकल मिनरल्स को लेकर कुछ चुनौतियां नज़र आ रही हैं, कुछ समस्याएं नज़र आ रही हैं? बिल्कुल कुछ समस्याएं देखने को मिली हैं, जैसे रशिया यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट। रशिया यूक्रेन का जो ये युद्ध हुआ ना, इसकी वजह से दुनिया भर में क्रिटिकल मिनरल्स का जो सप्लाई चेन था वो डिसरप्ट हो गया, उसके ऊपर एक बुरा प्रभाव पड़ा। अब कैसे? देखो, रशिया अगेन क्रिटिकल मिनरल्स का एक बहुत बड़ा प्रोड्यूसर है, उत्पादन करता है मिनरल्स का। दूसरी तरफ यूक्रेन के अंदर भी लिथियम, कोबाल्ट, ग्रेफाइट जैसे रेयर अर्थ एलिमेंट्स, मतलब रेयर अर्थ एलिमेंट्स अलग हुए और प्लस ये सारे मिनरल्स, इन सब के भंडार यूक्रेन में पाए जाते हैं। तो कहीं ना कहीं रशिया और यूक्रेन दोनों ही इन मिनरल्स के प्रोड्यूसर की कैटेगरी में रखे जाते हैं। और अब जब इनके बीच में यह युद्ध होता है, जिसकी वजह से कोई भी यहाँ पर ट्रेड वगैरह हो नहीं पाता है और जो क्रिटिकल मिनरल का सप्लाई चेन है वो पूरी तरह से डिसरप्ट हो जाता है, मार्केट में क्रिटिकल मिनरल्स पहुँच नहीं पाते हैं। नंबर वन पॉइंट ये हमने चैलेंज देखा है पिछले कुछ समय पर। दूसरा चैलेंज क्या है? Limited domestic reserves. भारत को जो दूसरी चुनौती फेस करनी पड़ रही है क्रिटिकल मिनरल्स के सेक्शन में वो यह है कि हमारे पास में ज़्यादा कोई मिनरल्स के रिजर्व है ही नहीं, ठीक है। इंडिया के पास में बहुत लिमिटेड मिनरल रिजर्व्स हैं लिथियम, कोबाल्ट या फिर दूसरे रेयर अर्थ एलिमेंट्स के। तो इस वजह से, क्योंकि हमारे पास में जब भंडार है ही नहीं, तो हम लोग क्या करते हैं, अलग अलग देशों से सप्लाई करवाते हैं। तो दूसरे दूसरे कंट्रीज़ के ऊपर भारत की निर्भरता, डिपेंडेंसी काफ़ी ज़्यादा है। और जो ये रिलायंस है ये कहीं ना कहीं भारत के इम्पोर्ट वाले सेक्शन को काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ कर देता है, समझ गए। और फिर तीसरा यहाँ पर जो समस्या है वो यह है कि मिनरल्स की जो डिमांड है वो एक तरफ बढ़ती चली जा रही है, ठीक है। हम लोग क्या कर रहे हैं, लगातार रिन्यूएबल एनर्जी वाली जो टेक्नोलॉजीज़ है इसकी मैन्युफैक्चरिंग की जा रही है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ बढ़ रहे हैं। अब जैसे जैसे ये इंडस्ट्रीज़ ग्रो करेंगी, यहाँ पे मिनरल्स जैसे copper, manganese, zinc, lithium, cobalt, इन सब चीज़ों की आवश्यकता और ज़्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन इंडिया के पास में रिजर्व्स की, भंडार की काफ़ी ज़्यादा कमी है, जिस वजह से अब अब भंडार की कमी है, रिक्वायरमेंट ज़्यादा है, ज़रूरत ज़्यादा है, लेकिन हमारे पास में इतना है नहीं। तो इस चक्कर में हमें अलग अलग देशों के ऊपर में अपनी देश की सारी जो ज़रूरतें हैं, डोमेस्टिक नीड्स हैं, उनको पूरा करने के लिए जो हमारा रिलायंस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है दूसरे कंट्रीज़ के ऊपर में। ठीक है, आई होप दोस्तों आपको ये जो आर्टिकल है बेहतरीन तरीके से समझ में आ चुका है। बहुत सारी चीज़ें थी इसके अंदर जो कि एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल फ्रंट पेज पर आपको देखने को मिलेगा, water mission may miss 2024 target. Again इसको GS paper number two government policies and interventions के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक किया जा सकता है। स्पेशली हम यहाँ पर बात कर रहे हैं J J M that is Jal Jeevan mission के बारे में। आपको पता होगा जल जीवन मिशन के अंदर में हमारा एक टारगेट है। सरकार ने एक टारगेट रखा है कि 2024 तक गांव के अंदर, शहर के अंदर में हर घर में एक टंकी का कनेक्शन दिया जाएगा। वो जो टैप कनेक्शंस हैं उन कनेक्शंस में एक साफ़ सुथरा पानी लोगों को मिलना स्टार्ट हो जाएगा। पर व्यक्ति के हिसाब से कुछ लीटर्स यहाँ पर डिसाइड करा गया था, डेली बेसिस पर इतना साफ़ पानी मिलेगा। इससे हम लोग वाटर सिक्योरिटी को इंश्योर कर रहे थे कि सभी को पीने योग्य पानी दिया जाएगा डेली बेसिस पर उनके वाटर कनेक्शंस के थ्रू। और ये टंकी का कनेक्शन जो दिया जा रहा है सभी को, ये जल जीवन मिशन के तहत दिया जा रहा था। बट हुआ क्या, 2024 का मैंने बोला टारगेट था, लेकिन अभी ये टारगेट अचीव नहीं हो पाएगा 2024 तक, ये बोला गया है। क्योंकि आर्टिकल में बताया जा रहा है कि अभी भी अगर हम गांव की बात करेंगे तो हर चार घर में से, गांव में हर चार घर में से एक घर है जहां पर थोड़ा बहुत ये टंकी का कनेक्शन पहुंचा है, ड्रिंकिंग वाटर अवेलेबल है। और अभी इसकी शुरुआत कह सकते हो, जो पूरे की पूरे जल जीवन मिशन है ना, इसकी जो शुरुआत है वो पाँच परसेंट घर तक भी पूरी नहीं हुई है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर इसको पूरी तरह से लागू करने में थोड़ा समय लगने वाला है। जो हमारा टारगेट था कि 2024 तक हम इसको अचीव कर पाएंगे, दैट इज़ इम्पॉसिबल, वो यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। ठीक है, तो जो जल जीवन मिशन के तहत मिशन है हमारा, तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर 2024 तक अगर हम मान के भी चलें, चलो एक साल अभी मान लें कि 2024 में अप्रैल तक का टारगेट था, तो भी 75% जो गांव के जो घर है ना, तो भी 75% तक ही घर कवर हो पाएंगे, 25% तभी भी रह पाएंगे, रह जाएंगे। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं सभी को वाटर सिक्योरिटी देने की, अभी भी 25% में बहुत सारे लोग यहाँ पर छूट गए हैं। तो जो टारगेट है वो कहीं से भी अचीव होता हुआ नहीं नज़र आ रहा है, वो यहाँ पर इंश्योर किया गया है, वो यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, अब भले यहाँ पर जो स्कीम है ये पीएम मोदी ने 2019 में अनाउंस की थी, लेकिन उसके बाद कनेक्शंस जितने हमने एक्सपेक्ट किए थे उतने कनेक्शंस हो नहीं पाए। उसके पीछे का रीज़न काफ़ी सारे रीज़न है। Number one reason Covid nineteen pandemic, जिसकी वजह से जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं वो रुक गए थे। Number two reason Russia Ukraine का कॉन्फ्लिक्ट। अब आप कहोगे अरे यह रशिया यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट है, यहाँ पर इन टैप कनेक्शन से क्या लेना देना है? देखो, बोला यह जा रहा है कि रशिया यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट कैसे इंपैक्ट कर रहा है। देखो, यूक्रेन जो है बहुत सारा स्टील और सीमेंट भारत को दिया करता है। और ऑब्वियसली बात है, इन कनेक्शंस को, इन मेटल पाइप्स को बनाने के लिए, इनके कनेक्शंस को करने के लिए, इनकी मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए स्टील सीमेंट की आवश्यकता है। लेकिन रशिया यूक्रेन की वॉर की वजह से ये इंपोर्ट हम नहीं कर पाए, ठीक है, जिसकी वजह से अगेन जो ये प्रोजेक्ट है वो थम गए। तो ये यहाँ पर रीजंस बताए गए, बट एक्सपेक्टेशन है कि अगर तेज़ी से काम करते हैं तो पॉसिबिलिटी इसको कवर कर लें। लेकिन फिर भी अगर हम ये बात कर रहे हो आप अप्रैल 2024 तक इस पूरे स्कीम को पहुँचाने की, लेकिन अगर हम दिसंबर 2024 तक भी देखें तो भी 80% ही लोग कवर हो पाएंगे, 20% तब भी रह जाएंगे। वो चीज़ यहाँ पर मेंशन की जा रही है। देखते हैं खैर आगे क्या होता है, बट जो आर्टिकल में था मैंने आपको बताया। अब अपन बात करते हैं इस आर्टिकल से थोड़ा सा हट के, क्योंकि एग्जाम में आपसे कुछ और चीज़ें पूछी जा सकती हैं, स्पेशली जल जीवन मिशन के बारे में पूछा जा सकता है। तो जल जीवन मिशन क्या है? एक ऐसा मिशन जिसको 2019 में हमारे प्रधानमंत्री ने लॉन्च किया था। इस मिशन का मेन मकसद है साल 2024 तक हर घर में जो टैप का कनेक्शन है, टंकी का कनेक्शन है, वो देना, जिससे कि हर व्यक्ति को लगभग 55 लीटर तक पानी हर रोज़ मिल पाएगा, साफ़ सुथरा पानी, पीने योग्य पानी। तो जल जीवन मिशन ने यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो स्कीम के अंदर ये जो सारी फैसिलिटीज़ है वो रखी थी। ये जल जीवन मिशन जल शक्ति मंत्रालय के अंडर में आता है, ध्यान रखना, जल शक्ति मिनिस्ट्री। इसका एम क्या है? एम हम लोग डिस्कस कर ही चुके हैं कि वाटर क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, पीने योग्य पानी होना चाहिए, तो ये यहाँ पे प्रोवाइड करवाना। फीचर्स क्या होंगे इसके? तो जल जीवन मिशन कहीं ना कहीं आज के समय में इसमें डिमांड और सप्लाई जो है वाटर की लोकल लेवल पर उसको मैनेज करने का काम करेगा। दूसरा फीचर है कि जो लोकल इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उसको यहाँ पर बनाया जाएगा, जैसे रेन वाटर हार्वेस्टिंग, जो बारिश का पानी होता है उसका हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, ग्राउंड वाटर को कैसे रिचार्ज कर सकते हैं, उन सब सारी चीज़ों को लेकर जो इंफ्रास्ट्रक्चर्स है वो यहाँ पर क्रिएट किए जाएंगे, बनाए जाएंगे। तो ये जल जीवन मिशन का फीचर हो गया। इम्प्लीमेंटेशन की बात करेंगे तो पानी समिति प्लान जो है इसको इम्प्लीमेंट करने का काम करेंगे। मैं आपको बता दूं कि लगभग कह सकते हो अलग अलग कमिटीज़ बनाई जा रही हैं और उन कमेटी के अंदर में 10 से 15 मेंबर्स होंगे, जिसमें से 50% महिलाएं भी होंगी और कुछ दूसरे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे और भी आंगनवाड़ी टीचर्स और भी बहुत सारे लोग देखने को मिल जाएंगे। इस प्रकार की कमिटीज़ को तैयार किया जाएगा। वो कमेटी क्या करेगी, एक one time village action plan को तैयार करेगी। सारे के सारे यहाँ पर जो रिसोर्सेज हैं जो अवेलेबल है उनको तैयार किया जाएगा, कैसे यहाँ पर इनको लागू करना है वो यहाँ पर तैयार किया जाएगा। देन उसके बाद में इसको ग्राम सभा के पास में लागू करने से पहले इसको रखा जाएगा, फिर इसके ऊपर डिसीजंस लिए जाएंगे, देन उसके बाद में इसको इम्प्लीमेंट करने के ऊपर में फोकस किया जाएगा। नाउ जल जीवन मिशन का पैटर्न कैसा है ये थोड़ा डिस्कस करेंगे। तो पैटर्न मतलब कि इसमें पैसा कौन खर्चेगा, तो केंद्र सरकार राज्य सरकार दोनों मिलकर पैसा खर्च करने वाली हैं। तो खासकर जो हमारे पहाड़ी इलाके होंगे, ध्यान रखना हिमालयन स्टेट्स और north eastern states. North eastern states में आपका असम हो गया, मेघालय हो गया, त्रिपुरा हो गया, नागालैंड हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, है ना, वो सारे यहाँ पे जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है उसकी अपन बात कर रहे हैं।
तो हिमालयन रीजन और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में जो खर्चा होगा वो केंद्र सरकार राज्य सरकार मिलकर करेंगी। केंद्र सरकार 90 परसेंट खर्चेगी और राज्य सरकार 10 परसेंट, तो नाइन्टी इस टू टेन का रेशियो यहाँ पर होने वाला है। और बाकी के जो नॉर्मल स्टेट्स हमारे बाकी जो सारे राज्य हैं उनमें फिफ्टी इस टू फिफ्टी का रहेगा। फिफ्टी इस टू फिफ्टी का मतलब है पचास परसेंट हमारी केंद्र सरकार खर्चेगी और पचास परसेंट वो राज्य सरकार खर्चेगी। फिर उसके बाद में जो यूनियन टेरिटरीज़ होती हैं, आपको पता है सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आ रही होती हैं, तो यूनियन टेरिटरीज़ में हंड्रेड परसेंट खर्चा केंद्र सरकार की साइड से किया जाएगा। ये बेसिकली फंडिंग पैटर्न है। अब बात यहाँ पर यह है कि जल जीवन मिशन कैसा काम कर रहा है। अभी तक तो बढ़िया काम चल रहा है, देखते हैं आगे कैसा होगा। तो अभी कई सारे स्टेट्स हैं, फॉर एग्जांपल गोवा, तेलंगाना, हरियाणा, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट क्या टैप कनेक्टिविटी पहुँच चुकी है घरों में, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। उसके बाद कुछ यूनियन टेरिटरीज़ हैं, for example Puducherry, Andaman Nicobar island, Dadra Nagar Haveli and Daman and Diu, जो ये यूनियन टेरिटरीज़ है यहाँ पर भी hundred percent tap water connections पहुँच चुके हैं। काफ़ी सारे राज्य ऐसे हैं जहाँ पर नाइन्टी परसेंट काम हो चुका है और नाइन्टी परसेंट काम पूरा होने वाले जो राज्य वो हैं वो हैं पंजाब, गुजरात, हिमाचल प्रदेश और बिहार आपको देखने को मिल जाएंगे। और अभी कौन कौन से राज्य हैं जहाँ पर सबसे कम काम हुआ है इन टैप कनेक्शंस को लेकर, तो वो है राजस्थान, देन उसके बाद छत्तीसगढ़, देन झारखंड, देन उत्तर प्रदेश। ठीक है, तो ये था ओवरऑल डेटा। नाउ आते हैं आगे। अब दोस्तों आगे बढ़ने से पहले इस बात को बहुत ध्यान से सुनना, जो हम लोगों ने पेड ग्रुप स्टार्ट किया, आप चाहो तो इन पेड ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हो सारी की सारी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के लिए। जैसे ही मैंने आपको क्रिटिकल मिनरल्स के बारे में पढ़ाया, उसके बाद मैंने आपको यहाँ पर ये जो हमारा मिशन है जल जीवन मिशन उसके बारे में पढ़ाया। ऐसे आगे कई सारे आर्टिकल्स हैं, मैं आपको काफ़ी एक्स्ट्रा डिटेल्स देता हूँ। उन सब के जो नोट्स वगैरह हैं उनको ज्वाइन करने के लिए आप एक पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो जिसका अमाउंट बहुत ही कम है, बहुत ही कम पेमेंट है, four ninety nine rupees for the life time access. आपने केवल एक ही बार पैसा खर्च करना है, फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़, उसके लिए एक ग्रुप आप ज्वाइन कर पाओगे और वो ग्रुप का एक्सेस आपके पास में लाइफ टाइम ज़िंदगी भर रहने वाला है। कोई दोबारा सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, कोई यहाँ पर ऐसा छः महीने में, एक साल में, दो साल में कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, एक बार पैसा खर्च करके टेंशन फ्री। और ग्रुप्स के अंदर बेनिफिट्स क्या क्या मिलेंगे वो सारी की सारी जो डिटेल्स हैं वो ऑलरेडी मैंने आपको एक वीडियो में प्रोवाइड करवा दी हैं और उस पेड ग्रुप डेमो वीडियो का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप जैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन करोगे आपको एक दो लिंक बाद वो दूसरा तीसरा लिंक जो है पेड ग्रुप वीडियो का मिल जाएगा। ठीक है, तो आप एक बार उस वीडियो को चेक कर लेना क्या क्या बेनिफिट्स वहाँ पर मिल रहे हैं। और फिर उसके बाद में आप आकर यहाँ पे मैसेज कर सकते हो। कहाँ पर करना है मैसेज? व्हाट्सएप पर। एक नंबर है eight five three four eight seven double three six eight. इस व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना अगर आप इंटरेस्टेड हो इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए। और मैसेज करने से आपके पास में रिप्लाई आएगा, वहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन शेयर की जाएंगी, क्या है प्रोसेस पेमेंट का, एक लिंक आपको दिया जाएगा जिसके बेसिस पर आप सारा काम कर पाओगे। देन उसके बाद में पेड ग्रुप को भी ज्वाइन कर पाओगे। अगेन वही बात बोलूँगा, फोर नाइन्टी नाइन एक मिनिमल अमाउंट है, आप आराम से अफोर्ड कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट, इतना पैसा आप सप्ताह में कई बार खर्च भी कर देते होंगे, ठीक है, नॉर्मल तरीके से। लेकिन आप एक बार यहाँ पे ग्रुप में ज्वाइन होगे, आपको लगेगा, विश्वास होगा कि यार मैंने एक महीने में मैंने सारा पैसा रिकवर कर लिया है। ऐसा भी बिल्कुल फील होता हुआ नज़र आएगा, क्योंकि उसमें ऐसे भी कुछ कंटेंट प्रोवाइड करवाया गया है, ऐसे कुछ पीडीएफ्स आपको दिए जा रहे हैं जिसके लिए आपको जगह जगह पर पैसे देने पड़ते हैं, वो सारी चीज़ें आपको नहीं देनी पड़ेंगी, ठीक है, वो वहाँ पर उस ग्रुप में फ्री ऑफ कॉस्ट है। बाकी एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहती है, मेक श्योर करना वीडियो में जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक जो टारगेट है हम लोगों का फाइव के प्लस लाइक्स का, प्लीज़ आप उसको अचीव करवा देना। साथ ही साथ मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो, इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, आपको ये प्रोफाइल मिलेगा जहां पर थर्टीन थाउजेंड से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। ना दोस्तों आते हैं अगले आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल भी जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट है। अभी क्या बात की जा रही है, देखो बात की जा रही है जनगणना की, सेंसस की। अब होता क्या है कि हमारा जो आखिरी सेंसस आया था वो 2011 में आया था, सबको पता है। लेकिन उसके बाद एक और सेंसस, क्योंकि जो जनगणना है वो हर 10 साल बाद की जाती है, तो जो नया सेंसस है वो ऐसे तो 2021 में आना था, नई जनगणना 2020-21 में आनी थी, लेकिन हुआ क्या, 2020-21 में कोविड आ गया और कोविड की वजह से इस पूरे के पूरे जनगणना को हमें पोस्टपोन करना पड़ गया और पोस्टपोन करते करते 2023 आ गया। 2023 के साल तक अभी तक जनगणना नहीं हुई है, तो उसको लेकर बात की जा रही है। लेकिन अब आर्टिकल में बोला जा रहा है कि अब आप अगले साल के जो इलेक्शंस हैं, मेन इलेक्शंस होंगे लोकसभा के, उससे पहले आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो इस जनगणना की। क्यों? 2024 के जो लोकसभा के इलेक्शंस होने वाले हैं नेक्स्ट ईयर, वो सबसे बड़े इलेक्शंस माने जाएंगे और उससे पहले जनगणना हो पाना इम्पॉसिबल। उसके पीछे का रीज़न रीज़न ये है कि सर जितने भी मेंबर्स होंगे ना, जितने भी मेंबर्स मिलकर जनगणना को क्रिएट करते हैं, जनगणना करते हैं, सारा प्रोसेस होता है, तो वो सारे लोग इलेक्शन की ड्यूटी में लग जाएंगे, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को लागू करने में लग जाएंगे। तो जो अगला सेंसस है, नेक्स्ट सेंसस होगा, वो हमारी जो नई सरकार बनेगी वो नई सरकार 2024 में डिसाइड करेगी। वो उनके ऊपर होगा, जब नई सरकार पावर में आएगी वही यहाँ पर बनाएगी अगले सेंसस को, ऐसा यहाँ पर बोला गया। इंडिया पिछले कई सालों से, आप कह सकते हो 1881 से, 1881 से हर 10 साल में सेंसस क्रिएट करता हुआ आया है। एक बार सेंसस वर्ल्ड वॉर टू में अफेक्ट हुआ था और अब यहाँ पर सेंसस कोविड नाइन्टीन की वजह से 2020 में अफेक्ट हुआ है, नहीं तो फिर रेगुलर बेसिस पर यह सेंसस होता हुआ नज़र आया है। ठीक है, समझ गए एग्जैक्टली क्या बात की जा रही है। अब ये तो हो गई न्यूज़। न्यूज़ तो अपन पढ़ते रहते हैं, ऐसे ही पढ़ लिया घुमा के और काम ख़त्म। अब करना क्या है, थोड़ा सा डेटा तो निकालो, सेंसस के बारे में जानो तो कि 2021 का जो सेंसस है थोड़ा स्पेशल भी है। स्पेशल क्यों है, क्यों बाकी सेंसस से अलग है, सेंसस का इतिहास क्या है, पहला सेंसस कब आया था, देश की आज़ादी के बाद पहला सेंसस कब आया, देश की आज़ादी से पहले पहला सेंसस कब आया। ये छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट चीज़ें प्रीलिम्स के लिए रेलिवेंट हैं एज अ फैक्ट। दूसरी चीज़ वन डे एग्जामिनेशन के लिए भी इंपॉर्टेंट है।
और मेंस के लिए सारा का सारा जो डेटा दूंगा वो रेलिवेंट है ही, ठीक है। आओ फिर एक एक करके सारे पॉइंट्स को डिस्कस करना शुरू करते हैं। तो सेंसस 2021, पहली चीज़ और पहला क्वेश्चन, सेंसस कौन कंडक्ट करता है, कौन बनाता है सेंसस? सेंसस को कंडक्ट किया जाता है registrar general and census commissioner of India के थ्रू, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में आते हैं। जितने भी सेंसस, जितनी भी जनगणनाएं नाइनटी नाइनटीन फिफ्टी वन, ध्यान रखना 1951 से हुई हैं, वो सारी जनगणनाएं 1948 के सेंसस ऑफ इंडिया एक्ट इस कानून के अंडर में तैयार की गई हैं। आखिरी जो सेंसस हुआ था वो 2011 में हुआ था, अगला सेंसस 2021 में होना था बट नहीं हो पाया, रीज़न मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। अब 2011 वाला जो सेंसस है अभी तक का वो लेटेस्ट है। अगर आपसे पूछा जाए लेटेस्ट सेंसस कौन सा है, वो 2011 वाला है। ऑब्वियस सी बात है, अभी तक नया आया ही नहीं हमारे पास में। जो 2011 का सेंसस हुआ था वो हमारे देश का पंद्रहवां नेशनल सेंसस था, पंद्रहवां। लेकिन जब मैं बात करता हूँ पंद्रहवां तो हम गिनती कर रहे हैं इसकी 1872 से। 1872 से ये पंद्रहवां सेंसस था, लेकिन 1872 में तो देश आज़ाद हुआ ही नहीं था, सही बात है। लेकिन आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि 2011 का जो सेंसस था वो देश की आज़ादी के बाद में कितने नंबर वाला सेंसस था, तो वो सातवां सेंसस था देश की आज़ादी के बाद का, 2011 वाला। और अब जो होगा वो आठवां माना जाएगा, देश की आज़ादी के बाद की मैं बात कर रहा हूँ, आफ्टर इंडिपेंडेंस, समझ गए। अब जो ये सेंसस होते हैं ये दो फेसेस में कंडक्ट किए जाते हैं, एक होता है हाउसिंग सेंसस और दूसरा होता है पॉपुलेशन के बेसिस पर पॉपुलेशन एनुमरेशन। अब बात यह है, क्या सेंसस का जिक्र इतिहास में कोई है? देखो इतिहास क्या, यहाँ पे आप देख पा रहे हो अंग्रेज़ों के ज़माने से सेंसस किया जा रहा है, लेकिन इसकी जो चर्चा है ना, इसका जो जिक्र है वो एंशिएंट इंडिया, मिडिवल इंडिया में भी हुआ हुआ है। एंशिएंट इंडिया मतलब अब देखो, मतलब जो हमारा ऋग्वेदा है, ऋग्वेदा के अंदर भी यहाँ पे कहीं ना कहीं पॉपुलेशन की गिनती को लेकर कुछ चीज़ें मेंशन की गई हैं वहाँ पर। ये बात है लगभग 800 से लेकर 600 बीसी के समय पर, तो उस समय पर भी पॉपुलेशन काउंटिंग जैसी चीज़ें हुआ करती थी। उसके बाद अर्थशास्त्र जो कौटिल्य जी ने लिखी है थर्ड सेंचुरी बीसी में, वहाँ पर भी population control sorry population counting को लेकर कुछ स्टैटिस्टिक्स मेंशन किए गए हैं। तो कहीं ना कहीं एंशिएंट इंडिया, मिडिवल इंडिया को देखोगे तो इतिहास में बहुत कहीं ना कहीं आप देख पाओगे पॉपुलेशन काउंटिंग यानी सेंसस का जिक्र किया गया है। उसके बाद मुग़ल किंग अकबर के समय पर, अकबर के शासन के समय पर भी एक रिपोर्ट आती थी एन ए अकबरी, इसमें भी यहाँ पर पॉपुलेशन, इंडस्ट्री, वेल्थ को लेकर कुछ ना कुछ डिटेल से डेटा हुआ करता था। तो सेंसस कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, सेंसस बहुत पुराना कॉन्सेप्ट है। लेकिन अभी मॉडर्न टाइम्स में यानी अंग्रेज़ जब आए, अंग्रेज़ों ने जब इंडिया के ऊपर रूल किया तो उस समय पर चीज़ें थोड़ी सी चेंज हो गई थी। अब इंडिया में सबसे पहला, देखो अब ध्यान रखना, भारत के अंदर देश की आज़ादी से भी पहले की बात कर रहे हैं, सबसे पहला जो सेंसस कंडक्ट किया गया था वो 1830 में किया गया था।
किसने किया था? हेनरी वॉल्टर ने। ढाका जो कि बेसिकली आज ढाका कहलाता है, ठीक है, उस समय पर ये इंडिया का हिस्सा हुआ करता था। अब क्या है कि इस सेंसस के अंदर में जो ये पहला सेंसस हुआ था ना, इस सेंसस में पॉपुलेशन का सारा का सारा data with sex, broad age group हो गया, हाउस, हाउस में क्या क्या चीज़ें हैं, वो सारा का सारा डेटा यहाँ पे कलेक्ट किया गया था। ये पहला सेंसस था 1830 का। और जो दूसरा सेंसस हुआ वो 1830 से लेकर, सॉरी 1836 से लेकर 1837 के बीच में हुआ। ये वाला दूसरा सेंसस फोर्ट सेंट जॉर्ज ने यहाँ पर कंडक्ट करवाया था। ये सारी बातें खुद ऑफिशियली सरकारी वेबसाइट पर लिखी हुई हैं, सेंसस इंडिया करके सर्च कर सकते हो, वहाँ पे आपको सारा डेटा मिल जाएगा। अब बात आती है सेंसस के दो प्रकार की, एक होता है नॉन सिंक्रोनस सेंसस और एक होता है synchronous census. Non synchronous census वो होता है जो कि देश के अलग अलग हिस्सों में होता है, पार्ट्स ऑफ इंडिया में होता है। सिंक्रोनस सेंसस वो होता है जो कि एक साथ पूरे देश की पॉपुलेशन की काउंटिंग या एक साथ पूरे देश की जनगणना तैयार की जाती है। समझ गए? तो नॉन सिंक्रोनस सेंसस की जब हम लोग बात करते हैं तो ये वाला नॉन सिंक्रोनस सेंसस प्रेजेंट किया गया था 1865 और 1872 में हमारे देश के अलग अलग हिस्सों में। लेकिन जो सिंक्रोनस सेंसस है ये थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, पूरे देश के लिए एक जनगणना होती है। तो पहला वाला पूरे देश के अंदर जो जनगणना हुई थी, फर्स्ट सिंक्रोनस सेंसस जो कंडक्ट किया गया था वो 1881 में किया गया था बाय डब्ल्यू सी प्लॉडन, जो कि उस समय पर सेंसस कमिश्नर ऑफ इंडिया भी हुआ करते थे। समझ गए? अब आगे आते हैं, अब 2021 वाले सेंसस पर आते हैं। ये तो हमने इतिहास जान लिया। 2021 की जो ये जनगणना है इस बार नई क्यों है, इसमें क्या क्या चीज़ें हैं स्पेशल। पहली बार ऐसा होने वाला है कि जो डेटा कलेक्ट किया जाएगा पॉपुलेशन का वो डिजिटली कलेक्ट किया जाएगा, मोबाइल एप्लीकेशंस का यूज़ करके किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पर ऑफलाइन मोड भी रहेगा, घर जाकर भी डेटा कलेक्ट होगा, लेकिन ऑनलाइन मोड भी देखने को मिलेगा। पहली चीज़ जो कि डिफरेंट होगी। दूसरी चीज़, सेंसस 2021 जो होगा ये 18 लैंग्वेजेस, जैसे आपको पता होगा हमारे संविधान में आठवें शेड्यूल के अंदर टोटल 22 लैंग्वेजेस को हमने रखा हुआ है, तो उन 22 में से अब की बार 18 लैंग्वेजेस में ये सेंसस पब्लिश होने वाला है। ठीक है, और इंग्लिश में भी। तो सेंसस 2011 जो था वो केवल 16 भाषाओं में पब्लिश हुआ था, इन 22 भाषाओं में से अब की बार 18 भाषाओं में यहाँ पे पब्लिश होगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे अब की बार के सेंसस में एक नई कैटेगरी भी है, वो है थर्ड जेंडर। ठीक है, आपको पता है मेल फीमेल दो जेंडर हो गए। उसके बाद में तीसरी ऑप्शन में पहले अदर कैटेगरी रख दिया करता था, बट अब यहाँ पर अदर को चेंज करके थर्ड जेंडर रखा जाएगा, ये बोला जा रहा है। ठीक है, 2011 में अदर कैटेगरी में लगभग 5 लाख के आसपास लोग थे, बट अब की बार थर्ड जेंडर रखा जाने वाला है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। और हमारा पूरा इस सेंसस का इतिहास, जनगणना का जो भारत का पूरा 140 साल का इतिहास है, उस पूरे 140 साल के इतिहास में पहली बार ऐसा होगा कि जो सारा का सारा डेटा कलेक्शन है वो मोबाइल ऐप के माध्यम से किया जाएगा। सेंसस का जो भी डेटा अवेलेबल होगा वो 2024-25 तक अवेलेबल होगा, ऐसा भी यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। मैं आपको बता दूं कि पता है 2011 का जो सेंसस हुआ था उसका डेटा भी थोड़ा-थोड़ा करके अभी तक हमें देखने को मिलता है। तो सेंसस जब भी होता है तो कंप्लीट हो ही नहीं पाता है।
कुछ जैसे जैसे साल बीतते रहते हैं कुछ ना कुछ नया डेटा आता रहता है। ठीक है, ये बात मैंने आपको बता दी है। अब की बार डेटा कलेक्शन में थोड़ा सा एक इशू आएगा कास्ट डेटा कलेक्शन के अंदर बेसिकली, क्योंकि 2018 में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने ये बोला कि जैसे ओबीसी या अदर बैकवर्ड क्लासेस, ये कैटेगरी भी 2021 के जनगणना में इंक्लूड की जाएगी। बट जो हमारे दूसरे एक्सपर्ट्स हैं उनका कहना यह है कि अलग कास्ट कैटेगरी को इंक्लूड करना बनता नहीं है, क्योंकि इससे क्या होगा, बहुत सारी कास्ट जनरेट हो जाएंगी। अब जैसे कि यादव की कोई कास्ट है तो उसमें यहाँ पर एक पर्सन यदु लगा लेता है, है यादव कास्ट, या फिर कोई यदुवंशी लगा लेता है, तो ऐसी कास्ट और बहुत सारी हो गई। तो इससे ना जो स्टैंडर्डाइजेशन होता है, क्वालिटी जो होती है वो यहाँ पर इंश्योर नहीं कर पाएंगे, ऐसी बात भी मेंशन की जा रही है। तो आपकी बार क्या क्या स्पेशल है वो भी मैंने आपको बता दिया है। ये डिजिटल सेंसस कैसे होगा वो भी आपको समझ में आ चुका है, क्लियर हो गया। तो आर्टिकल से ज़्यादा रेलिवेंट वो इन्फॉर्मेशन थी जो आपके साथ में शेयर की गई। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। यहाँ पर आपको पता होगा जो हमारे प्रधानमंत्री हैं, इन्होंने मध्य प्रदेश के अंदर में एक स्पीच दी है। अब आपको पता है स्पीच वगैरह यार इंपॉर्टेंट नहीं होती है, स्पीच में बोला गया, देखो ओपोजिशन वाले जो लोग हैं वो यहाँ पे करंट गवर्नमेंट को टारगेट बनाते हैं, करंट गवर्नमेंट ओपोजिशन को लेकर बोलती है। जैसा अभी पीएम मोदी ने स्पीच दी तो स्पीच देते हुए यहाँ पर कांग्रेस सरकार के बारे में काफ़ी सारी बातें मेंशन की गई हैं। जैसे कि कर्नाटका के अंदर भी कांग्रेस की सरकार बनी, लेकिन यहाँ पे कर्नाटका क्या कर रहा है, वहाँ पे कांग्रेस की सरकार फ्री वाली जो स्कीम्स लेकर आ रही है वो देश के लिए खतरा है, वो इन्होंने मेंशन की है कि वो फ्री स्कीम्स ले तो आएंगे लेकिन उसको लागू कर पाना, अगर लागू कर भी दिया तो इससे सीधा सीधा यहाँ पर कंट्री के इकॉनमी के ऊपर आने वाले समय पर एक प्रभाव देख सकते हो। ठीक है, ये बात यहाँ पे पीएम मोदी मेंशन करते हैं। साथ ही साथ में इन्होंने बोला भी है कि अगर वो लोगों की पेंशन बढ़ाएंगे तो उससे क्या होगा, लोगों को सैलरी टाइम पर नहीं मिलेगी, कहीं ना कहीं बहुत सारे इश्यूज़ यहाँ पर होते रहेंगे। ठीक है, और एट द लास्ट क्या होगा, सारी चीज़ों की महंगाई बढ़ जाएगी जब यहाँ पे इकॉनमी हमारी संभलेगी नहीं तो, क्योंकि इस स्टार्टिंग में सरकारी जो ट्रेजर्स हैं, गवर्नमेंट जितना भी ट्रेजर है वो आप ऐसे ही खर्च कर दोगे फ्री में सारी स्कीम्स को बांट कर, तो वो ट्रेजर ख़त्म होने के बाद में एक इशू डेवलप होने वाला है, वो बात इन्होंने यहाँ पर मेंशन की है। ठीक है, तो मध्य प्रदेश की स्पीच के अंदर उन्होंने ये सारी बातें बोली। अब वो सब हटा कर अगर हम देखें एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से क्या इंपॉर्टेंट है, तो अभी ना रिसेंटली मध्य प्रदेश के अंदर एक चीज़ भी हुई थी, एक रैली निकली थी रानी दुर्गावती जी की। ठीक है, तो अभी आप देख पाओगे जो पीएम मोदी हैं वो यहाँ पर जो एक ये स्टैचू रखा है रानी दुर्गावती जी का, ये मध्य प्रदेश के सादोल डिस्ट्रिक्ट का है। तो अभी इस स्टैचू को यहाँ पे श्रद्धांजलि भी दे रहे हैं। ठीक है, तो रानी दुर्गावती जी के बारे में थोड़ा जानना ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में जीएस पेपर नंबर वन के अंदर हमारा हिस्ट्री के सेक्शन में इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी का टॉपिक भी है। आपको इतिहास से रिलेटेड जितने भी यहाँ पर फाइटर्स हैं या फिर कह सकते हो कि इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ हैं, उनके बारे में ज़रूर से पता होना चाहिए। अब रानी दुर्गावती जी दो तीन चीज़ों की वजह से न्यूज़ में बनी हुई हैं। अभी थोड़े दिनों पहले मध्य प्रदेश की सरकार ने छः दिन की एक रैली को लॉन्च किया और रैली का नाम रखा रानी दुर्गावती गौरव यात्रा, ताकि यहाँ पर जो ये सोलहवें सेंचुरी की महारानी थी इनको, इन्होंने जैसे मुगल्स के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी तो इनको सम्मानित करने के लिए ये रैली को रखा गया था। इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में थी। अब रानी दुर्गावती जी थी कौन, थोड़ा सा इनके बारे में बात करते हैं। रानी दुर्गावती जी का जन्म हुआ था 1524 में, कहाँ पर? महोबास चंडेला डायनेस्टी के अंदर में, जो कि प्रेजेंट डे में उत्तर प्रदेश के अंदर में, मतलब मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश का जो बॉर्डर है, जस्ट बॉर्डर के पास में आपको देखने को मिल जाएगी चंडेला डायनेस्टी। मतलब उस डायनेस्टी की हम लोग बात करें प्रेजेंट समय पर कहाँ पर, वो मैंने आपको बताया। खैर उस डायनेस्टी में यहाँ पे इनका जन्म होता है। अब चंडेलास जो है वो जाने जाते थे किस चीज़ के लिए? आपने खजुराहो टेम्पल्स का नाम सुना होगा। जो खजुराहो वाले टेम्पल्स हैं इलेवेंथ सेंचुरी के अंदर, उसको बनाने में यहाँ पर चंडेलास का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल था। वो फेमस भी थे इसी चीज़ के लिए जिन्होंने ये खजुराहो टेम्पल्स को बिल्ड किया, बनाया। उसके अलावा रानी दुर्गावती जी ने शादी की दलपत शाह जी से, ठीक है। दलपत शाह जी जो कि एक गोंड किंग, जो गोंड ट्राइब्स हैं ना, उनके किंग हैं संग्राम शाह, उनके बेटे थे, ठीक है, उनसे यहाँ पर शादी की। उसके बाद में जो गढ़ कतंगा पूरा का पूरा किंगडम था, उस किंगडम को पूरी तरह से रूल किया गया। और फिर क्या होता है, इनके हस्बैंड की डेथ हो जाती है। इनके हस्बैंड की डेथ के बाद में, इनके हस्बैंड की डेथ होती है 1550 में, 1550 में। तो हस्बैंड की डेथ के बाद में इन्होंने उस पूरे किंगडम को, जो जो यहाँ पर गढ़ कतंग किंगडम है, इस पूरे किंगडम को पूरे जोश, पूरे ताकत के साथ में इन्होंने रूल किया, ठीक है। ये यहाँ पर इनके बारे में बताया गया। उसके बाद बोला जा रहा है जो ये किंगडम ऑफ गढ़ कतंग है ना, इसके अलावा इसमें कुछ और रीजन्स थे, जैसे नर्मदा वैली हो गई या उसके अलावा मध्य प्रदेश के नदन वाले कुछ हिस्से हो गए, वो सारे यहाँ पर चीज़ें इसमें देखने को मिल जाती हैं। सरकारी जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, सरकारी डॉक्यूमेंट्स के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो जो रानी दुर्गावती जी थीं और साथ ही साथ में इनके जो जनरल्स थे, उन्होंने इस पूरे किंगडम को 16 साल तक रूल किया था। 16 साल तक जितने भी यहाँ पर मैटर्स होते रहते उन सबको मैनेज किया। लेकिन बाद में पूरे इस किंगडम के ऊपर, जो गढ़ कतंगा किंगडम है, इसके ऊपर मुगल अटैक हुआ। रानी दुर्गावती जो कि एक कह सकते हो बहादुर रानी थी, क्वीन थी इस पूरे किंगडम की, इन्होंने यहाँ पर मुगल एम्पायर के एक्सपेंशन को पूरी तरह से रोका। मुगल एम्पायर के एक्सपेंशन को यहाँ पर इसके खिलाफ में खड़ी हुई मिड सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास की बात की जा रही है। तो इन्होंने यहाँ पर कहीं ना कहीं अपनी एक लीडरशिप को दर्शाया। और अकबर का जो कमांडर था असफ खान, इस कमांडर के खिलाफ में यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग लीडरशिप को दिखाते हुए यहाँ पर ये मुगल एम्पायर के एक्सपेंशन को रोका पूरी तरह से। जो असफ खान का अटैक था इनके किंगडम के ऊपर, उस अटैक के ऊपर रानी दुर्गावती जी ने एक जीत को भी हासिल किया। लेकिन धीरे धीरे करके बाद में, पहले तो उन्होंने जीत हासिल कर ली थी, लेकिन बाद में फिर से जो मुगल्स हैं ये वापस इकट्ठे होने लगे। इन्होंने अपनी वापस से रीग्रुपिंग करी। रीग्रुपिंग करने के बाद में यहाँ पर इन्होंने वापस से किंगडम के ऊपर अटैक किया। अब उस समय पर दुर्गावती जी ने सरेंडर करने से अच्छा, अब वहाँ पर उन्होंने घुटने तो नहीं टेके, सरेंडर करने से अच्छा अपने जीवन का ही बलिदान दे दिया। फिर उसके बाद में आज हम लोग इनके बारे में बात करते हैं, इनकी बहादुरता के बारे में बात करते हैं, इनके लेगेसी के बारे में, इनको एक पहचान देने की बात करते हैं। तो यहाँ पर बोला जाता है कि ये एक सेल्फ डिटर्मिनेशन के तौर पर एक बहुत बड़ा सिंबल है।
उसके साथ साथ यहाँ पर इनका जो सेक्रीफाइस है ये दिखाया है कि इन्होंने अपने कल्चर की प्रोटेक्शन करते हुए, कल्चर को डिफेंड करते करते इन्होंने सेक्रीफाइस किया। उसके अलावा यहाँ पर अबुल फाजल, अबुल फाजल बेसिकली अकबर के कोर्ट हिस्टोरियन में से एक हिस्टोरियन है और उस हिस्टोरियन ने यहाँ पर मेंशन किया है कि जो रानी दुर्गावती हैं, ये जो रानी दुर्गावती जी थी, ये एक कॉम्बिनेशन थी किस किस चीज़ का, ब्यूटी, ग्रेस, करेज और बहादुरता का। ठीक है, ये चीज़ें यहाँ पे इनके बारे में मेंशन की जाती हैं, तो थोड़ा रेलिवेंट चीज़ें हैं, ध्यान रखना। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नवाते हैं साइंस एंड टेक के पेज पर। साइंस एंड टेक के पेज पर आज कुछ ज़्यादा खास चीज़ें नहीं है दोस्तों, आप इसको स्किप भी कर सकते हो। खैर जो भी यहाँ पर हैं नॉर्मल तरीके से चीज़ें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे एक आर्टिकल ये है, क्योंकि संडे में आपको पता है ना ही एडिटोरियल आता है ना ही टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट आता है, केवल साइंस एंड टेक का पेज आता है। तो ये जो आर्टिकल आपको दिख रहा है यहाँ पर बात की जा रही है एक्सट्रीम रेनफॉल के बारे में। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो खतरनाक वाली जो बारिश होती है ना, इसकी जो इंटेंसिटी है वो अंदाज़ा है कि आने वाले समय पर पंद्रह परसेंट से बढ़ जाएगी। जो बारिश है इसका खतरनाक पना, डेंजरस जो चीज़ है ये, इसके अंदर में जो भारी भरकम जो मूसलाधार बारिश बोलते हैं, इसका जो नेचर है वो और ज़्यादा खतरनाक हो जाएगा पंद्रह परसेंट तक आने वाले समय में। और उसके पीछे का रीज़न क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेट चेंज। लगातार जो यहाँ पर वातावरण, जो हमारा टेम्परेचर, हमारा तापमान इंक्रीज़ होता चले जा रहा है, किसकी वजह से, पॉल्यूशंस की वजह से। इसकी वजह से कहीं ना कहीं जो हमारा नदर्न हेमिस्फीयर है, हमारा नॉर्थ का जो हिस्सा है, उसमें बारिश होने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं। एक तरफ बर्फ़ लगातार पिघल रही है क्योंकि गर्मी बढ़ने से जो हमारे ग्लेशियर्स हैं वो पिघल रहे हैं और ग्लेशियर्स पिघलने की वजह से समुद्र का स्तर भी बढ़ रहा है। और दूसरी तरफ यहाँ पे आप देखोगे तो गर्मी बढ़ने की वजह से नदर्न हेमिस्फीयर में बारिश होने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा हैं और बारिश की इंटेंसिटी जो उसका नेचर है वो और ज़्यादा डेंजरस हो सकता है, ये यहाँ पर बताया गया है। इवन यहाँ पे कई सारी लैबोरेटरीज़ हैं, उन लैबोरेटरीज़ ने यहाँ पर सारी चीज़ें ऑब्जर्व करी हैं, इतिहास ऑब्जर्व किया है और यहाँ पे 1950 से लेकर सारा डेटा कलेक्ट करने के बाद में बाद में आगे के फ्यूचर प्रिडिक्शंस करे हैं। और आगे के फ्यूचर प्रिडिक्शंस करते हुए इन्होंने यहाँ पर ये बोले हैं कि अगर जो हमारा टेम्परेचर है, हमारा जो तापमान है पृथ्वी का, आगे अगर एक डिग्री सेल्सियस से अगर और गर्म होता है तो इससे बारिश पंद्रह परसेंट और ख़तरनाक हो जाएगी। और पता है, एक तरफ जो ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, बर्फ़ पिघल रही है, समुद्र का स्तर बढ़ रहा है, वो धीरे धीरे हो रहा है। उससे ज़्यादा खतरनाक ये सिचुएशन होगी जब एक मूसलाधार बारिश होगी, क्योंकि मूसलाधार बारिश एकदम से बादल फटने वाली जो सिनेरियो है उससे एकदम बाढ़ आती है और बाढ़ आने की वजह से आपको पता है क्या क्या इश्यूज हो जाते हैं। एग्जाम्पल आप पाकिस्तान का ले ही सकते हो। पाकिस्तान में जो पिछले साल बाढ़ आई थी उसके से थर्टी बिलियन डॉलर्स का लॉस हुआ है, ठीक है, मिलियन डॉलर्स का, मिलियन बोल दिया, मिलियन डॉलर्स का लॉस हुआ। और भी कई सारा लॉस यहाँ पर उनका बताया जा रहा है। कई सारे लोगों की जान जाती है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो यहाँ पर डिस्ट्रॉय होता हुआ नज़र आता है। तो कहीं ना कहीं ग्लेशियर्स के मेल्टिंग से काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है एक्सट्रीम रेनफॉल, ये भी इस आर्टिकल में समझाया गया।
ठीक है, तो बट ये सारी चीज़ें किसके हाथ में है? ये सारी चीज़ें ह्यूमन एक्टिविटीज़ के ऊपर डिपेंड करती हैं कि एक मानव नेचर के साथ में किस तरीके से व्यवहार करता है। नेचर के साथ में अगर बुरा व्यवहार होगा तो ऑब्वियस बात है वो, वो प्रकृति भी पलट कर उल्टा ही जवाब देने वाली है। ठीक है, तो हमें खासकर ये चेतावनी है और चेतावनी लगातार जारी है कि भैया पॉल्यूशन को थोड़ा कंट्रोल कर लो, थोड़ा यहाँ पे अपना हाथ रोक लो, क्योंकि अगर पॉल्यूशंस पे हम कंट्रोल नहीं करते हैं, हर जगह से ये एमिशंस होता रहता है, तो इसका इम्पैक्ट तो ज़रूर से होगा ही होगा। समझ गए। अगले आर्टिकल पर आते हैं। उसका दोस्तों एक आर्टिकल ये है, फ्लड सिनेरियो को लेकर है कि कौन कौन से एरियाज़ में बाढ़ आती है, उसको लेकर कुछ डेटा वगैरह है। अगेन आप यहाँ पर इसको हटा सकते हो, कोई काम का नहीं है। यहाँ पर एक आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा, छोटा सा है, क्या बात की जा रही है मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। तो पहला जो घोस्ट पार्टिकल इमेज है मिल्की वे गैलेक्सी का, वो दिखाई दिया है। ये जो इमेज आप देख पा रहे होंगे मिल्की वे गैलेक्सी का, वो इमेज यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मिल्की वे गैलेक्सी लंबे समय से आप कह सकते हो इसको ऑब्जर्व किया जाता है। कैसे? तो जो इससे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन निकलता है, इस रेडिएशन को हम लोग डिटेक्ट करते हैं। ठीक है, इस गैलेक्सी से रेडिएशन निकलता है, उसकी जो फ्रीक्वेंसीज होती हैं उसको डिटेक्ट किया जाता है। उसको ऑब्जर्व करने के बाद में मिल्की वे गैलेक्सी को हमने ऑब्जर्व करते हैं। तो जो साइंटिस्ट हैं, साइंटिस्ट ने यहाँ पर एक नया, एक अलग से एक कह सकते हो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट इमेज निकाला है हमारी गैलेक्सी का। और वो डिफरेंट इमेज कैसे निकाला है? जो न्यूट्रिनोस होते हैं, वो हज़ारों न्यूट्रिनोस का जो ओरिजिन हुआ है, हज़ारों न्यूट्रिनोस कैसे पैदा हुए हैं, उनके ऊपर रिसर्चेस की गई हैं। ठीक है, उनके ऊपर रिसर्चेस करने के बाद में आप कह सकते हो एक नया गैलेक्सी का जो ये इमेज है वो देखने को मिलेगा, जिसको नाम दिया गया है कि मतलब देखो पहले न्यूट्रिनोस क्या होता है, न्यूट्रिनोस बेसिकली एक घोस्ट पार्टिकल होता है। घोस्ट पार्टिकल मतलब इसको ढूंढना बहुत मुश्किल है, ये दिखता नहीं है और ना ही यहाँ पर ये इसके अंदर कोई इलेक्ट्रिकल चार्ज होता है, तो इसका कोई रिएक्शन भी नहीं होता है, पता नहीं चलता इसके बारे में। इस वजह से इसको हम लोग घोस्ट पार्टिकल भी बोलते हैं। तो घोस्ट पार्टिकल से बना हुआ एक मिल्की वे गैलेक्सी का इमेज आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, वो इमेज यहाँ पर रिसेंटली रिवील किया गया है। तो ये इमेज न्यूट्रिनो बेस्ड है, न्यूट्रिनो से बना हुआ है इमेज, बस खाली इतना ध्यान रखना है। अब ये सर न्यूट्रिनो होता क्या है, इसको जानना भी उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जितना ज़्यादा यहाँ पर कह सकते हो इस आर्टिकल को आपने पढ़ा। अब न्यूट्रिनोज होते क्या हैं? देखो न्यूट्रिनोज बेसिकली एक एलिमेंट्री पार्टिकल है। एटमॉस्फेरिक न्यूट्रिनोज वगैरह भी होते हैं। ये न्यूट्रिनोज हमारे अंतरिक्ष में जो प्रेजेंट हैं, इनको पढ़ा जाता है, इनको स्टडी किया जाता है। अब स्टडी किया जाता है ताकि हम थोड़ा सा अंतरिक्ष के बारे में, यूनिवर्स के बारे में जान सकें। लेकिन इन न्यूट्रीज को, इन न्यूट्रिनोज को डिटेक्ट करना, इनके बारे में पता लगाना, इनके बारे में जानकारी लेना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। रीज़न रीज़न यह है कि इनके अंदर कोई भी इलेक्ट्रिकल चार्ज नहीं होता। जैसे बाकी सारे आपको ऑब्जेक्ट जो देखने को मिलेंगे स्पेस में, उनके अंदर इलेक्ट्रिकल चार्ज होता है जो कि एटमॉस्फेयर के साथ में रिएक्ट कर जाते हैं, और रिएक्ट करने के बाद उनको ऑब्जर्व करना आसान होता है, लेकिन इनमें इलेक्ट्रिकल चार्ज है नहीं तो पता चलता नहीं है इनके बारे में। ठीक है, लेकिन उसके बावजूद भी न्यूट्रिनोज का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है हमारे यूनिवर्स के अंदर में, यूनिवर्स की फिजिक्स के अंदर में। तो जो हमारे फिजिस्ट्स हैं, जो फिजिक्स के सेक्टर में काम कर रहे हैं, वो लगातार ट्राई कर रहे हैं इस न्यूट्रिनोज के बारे में जानने के लिए पिछले दसियों साल से।
उसके बाद में बोला जाता है न्यूट्रिनोस प्रोड्यूस कैसे होते हैं, कैसे बनते हैं। देखो न्यूट्रिनोस तब प्रोड्यूस होते हैं जब एक हाई एनर्जी का प्रोसेस होता है, यानी सुपरनोवा। सुपरनोवा आपको पता है, सुपरनोवा में क्या होता है कि जब एक बहुत बड़ा स्टार होता है, बहुत बड़ा सितारा होता है ना, वो अपनी लास्ट स्टेज में होता है, डाइंग स्टेज में होता है, ख़त्म होने वाला होता है। तो ख़त्म होते होते उसमें एक एक्सप्लोजन होता है बड़ा सा बूम, एक एक्सप्लोजन होते ही यहाँ पर क्या होता है, एक चमक निकलती है, एक एनर्जी निकलती है, और वहीं से हमारे न्यूट्रिनोज भी प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, हम न्यूट्रिनोज को अर्थ पर भी प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन वो अलग हैं। हम स्पेस वाले न्यूट्रिनोज की बात करें, अर्थ पर कैसे प्रोड्यूस करते हैं, जो हमारे न्यूक्लियर पावर प्लांट्स होते हैं वहाँ से प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पे मैंने आपको बताया कि जो स्टार्स हो गया, सुपरनोवा हो गया, उससे यहाँ पे हमारे न्यूट्रिनोज प्रोड्यूस होते हैं। न्यूट्रिनोज जो है हमारे अंतरिक्ष में सेकेंड मोस्ट एबेंडेड पार्टिकल्स हैं। दूसरी ऐसी चीज़ है जो कि सबसे ज़्यादा पाई जाती है फोटोन्स के बाद में। फोटोन्स अभी भी पहली चीज़ है, फोटोन्स बेसिकली लाइट पार्टिकल्स की बात कर रहे हैं, तो लाइट पार्टिकल्स अभी भी बहुत हैं। सेकंड मोस्ट अबेंडेंट चीज़ आपको न्यूट्रिनोज देखने को मिलेंगे। और ये कहाँ पे प्रोड्यूस होते हैं, जो हमारा स्टार, जो हमारा सितारा होता है, उसका जो मेन कोर है, उसका जो बीच का हिस्सा है, उसमें यहाँ पर ये प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, अब न्यूट्रिनोस का यूज़ कैसे किया जा सकता है? देखो इसका यूज़ काफ़ी अच्छी तरीके से किया जा सकता है हमारे अंतरिक्ष के बारे में जानने के लिए, जैसे जो हमारी सूर्य होती है, सूर्य की प्रॉपर्टीज़ को जानने के लिए, क्योंकि आपको पता होना चाहिए जो सन का सरफेस है, ठीक है, सन की जो सतह है वहाँ से भी लाइट निकल रही है, है ना, वो लाइट भी यहाँ पर काफ़ी तेज़ी से जा रही है, और वैसे ही सेम लाइट यहाँ पर न्यूट्रिनोज से भी निकल रही है, जो कि यहाँ पर स्पीड ऑफ लाइट की तरह चलती है। ठीक है, अब क्या होता है, इन न्यूट्रिनोज को स्टडी करने से हम समझ सकते हैं कि जो हमारा सूर्य है उसका जो इंटीरियर नेचर है, अंदर का नेचर है, वो कैसा है। ठीक है, प्लस उसके बाद यूनिवर्स के और भी जो भी हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं उसके बारे में जाना जा सकता है। उसके बाद में यूनिवर्स कैसे कैसे बना है उसके बारे में जान सकते हैं हम लोग। ठीक है, क्योंकि न्यूट्रिनोस क्या है, एक अनडैमेज मैसेंजर्स हैं। ठीक है, जो कि यहाँ पर कहीं पर भी इनमें डैमेज नहीं हुआ है, ये कुछ ऐसे मैसेजेस हैं जिससे हम लोग यूनिवर्स के ओरिजिन को जान सकते हैं। ठीक है, बिग बैंग के बाद में जैसे एक गोला था, वो बूम हुआ, वो एक्सप्लोड हुआ, फिर धीरे धीरे करके यहाँ पर यूनिवर्स हमारा फैलता चला गया, तो वो सारी जानकारी हमें मिल सकती है। प्लस मेडिकल सेक्टर में भी न्यूट्रिनोज का यूज़ किया जा सकता है, जैसे अभी x ray machines, MRI scan के अंदर में पार्टिकल डिटेक्टर्स का यूज़ करते हैं, वैसे ही आपका आईएनओ का भी यूज़ किया जा सकता है। आईएनओ यानी कि हमारा न्यूट्रिनो की बात कर रहे हैं। अब आईएनओ बेसिकली एक और चीज़ है, वो है इंडियन न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी। ठीक है, ये तो मैंने न्यूट्रिनो के बारे में जो भी चीज़ें थी वो मैंने आर्टिकल से लिंक करके बता दिया। उसके अलावा पिछले साल एक और न्यूज़ निकल कर आ रही थी कि भारत में भी हम लोग एक ऑब्जर्वेटरी बनाएंगे जो कि न्यूट्रिनो को ऑब्जर्व करने का काम करेगी। तो ये जो इंडियन न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी होगी ये कहाँ पे बनाई जाएगी, तमिलनाडु के अंदर में। इस प्रोजेक्ट को बनाने के बारे में बोला गया है। तमिलनाडु के अंदर में स्पेशली जो खासकर एक गाँव है पोतीपुरम गाँव, यहाँ पर एक इस लेबोरेटरी को बनाने के बारे में चर्चा की गई है। एक गुफा खोदी जाएगी 1200 मीटर गहराई में, फिर जाकर यहाँ पर वहाँ से हम बैठकर न्यूट्रिनोज के बारे में स्टडी करेंगे, ऐसा बोला जा रहा है। ये जो प्रोजेक्ट है इसके बारे में सारे का सारा जो प्रपोजल है वो आया है इंस्टीट्यूट ऑफ मैथमेटिकल साइंस के थ्रू। देन उसके बाद Tata institute of fundamental research ने भी यहाँ पर ये जो प्रपोजल है वो दिया है।
ठीक है, समझ में आ गया क्या है पूरा प्रोसेस। आगे आते हैं, नेक्स्ट आएंगे फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन पेज के ऊपर में। यहाँ पर अगेन कुछ खास नहीं है, दो आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे। एक तो ये वाला कि जो आर्टेमिस अकॉर्ड है वो यहाँ पर अभी साइन किया जा रहा है, भारत ने भारत को भारत को साइन करने को मिलेगा ये अकॉर्ड। अगर भारत इस एग्रीमेंट को साइन करता है तो क्या बेनिफिट्स होंगे। फिर एक आर्टिकल आपको ये वाला देखने को मिलेगा ड्रग मेकर को लेकर। तो इंडिया में यहाँ पर जो खासकर दवाइयाँ बनाने वाली कंपनी है वो अभी एक टारगेट में आई हुई हैं। तो क्यों आई हुई हैं इसके बारे में सारा डेटा मैंने ऑलरेडी आपके साथ में शेयर कर दिया है। प्लीज़ आप लोग एक काम करना, 26 जून वाले वीडियो को देख लेना। 26 जून 2023 आपको लिखना है और The Hindu analysis लिख देना बाय Deepak Yadav Education, आपको वीडियो मिलेगा। उसमें मैंने पूरा का पूरा एडिटोरियल डिस्कस किया है, आपको समझाया है कि किस प्रकार से जो दवाइयाँ हैं हमारे देश के अंदर में उनका मैनेजमेंट होता है, क्या इश्यूज़ हैं वहाँ पे। आप इसके ऊपर एक आंसर राइटिंग भी कर चुके हो, आपको याद आ रहा होगा। ठीक है, अब यहाँ पर एक आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा, आर्टेमिस अकॉर्ड को लेकर बात की जा रही है। पहली चीज़ तो दोस्तों ये समझ लो आर्टेमिस अकॉर्ड क्या है। देखो 21 जून को इंडिया 27वां मेंबर बन चुका है जिसने इस अकॉर्ड को साइन किया है। और पहली चीज़, ये अकॉर्ड नॉन बाइंडिंग है। नॉन बाइंडिंग मतलब ये हमने साइन किया है, हम इससे कभी भी बाहर हो सकते हैं, इसकी कोई जिम्मेदारी हमारे ऊपर नहीं है। ऐसा नहीं कोई दबाव बने रहेगा, भारत ने कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिया कि भारत साइन करके निकल नहीं सकता, नहीं, नॉन बाइंडिंग है, चाहे तो हम इससे कभी भी बाहर निकल सकते हैं। आर्टेमिस अकॉर्ड है क्या? ये बेसिकली चांद पर जाने की तैयारी है। आर्टेमिस अकॉर्ड एक non binding set of principles है, जैसे मैंने आपको बताया, जिसमें मेन मकसद है कि हम लोग स्पेस का और ज़्यादा एक्सप्लोरेशन करेंगे। इसमें अमेरिका का जो नासा है वो दुनिया भर के कई सारी बड़ी बड़ी कंट्रीज़ की स्पेस एजेंसीज़ को अपने साथ में लेकर आ रहा है, जिससे कि दुनिया भर की कंट्रीज़ साथ में मिलकर जो है स्पेस को, खासकर चंद्रमा को और ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकें। तो नासा ने यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट के साथ में कोऑर्डिनेशन करने के बाद में, कोलेब्रेशन करने के बाद में आर्टेमिस अकॉर्ड को एस्टेब्लिश किया है 2020 के अंदर में। फिर उसके बाद में बोला जा रहा है कि अभी के समय पर और भी कई सारे सात अलग अलग कंट्रीज़ हैं जिन्होंने यहाँ पर इसको फाउंड किया है और कंट्रीज़ यहाँ पर ज्वाइन कर चुकी हैं। 30 मई 2023 तक ये कुछ ऐसे देश हैं जो कि नासा को ज्वाइन कर चुके हैं इस पर्टिकुलर एग्रीमेंट के अंदर में, और अब इंडिया भी ज्वाइन कर चुका है, ये आपने ध्यान में रखना है। लेकिन ये एग्रीमेंट नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट है, कभी भी हम इससे बाहर निकल सकते हैं, कोई भी हमारे ऊपर क्वेश्चन नहीं उठाएगा। नाउ नासा का जो ये आर्टेमिस प्रोग्राम है, ये आर्टेमिस प्रोग्राम का मेन मकसद क्या है? इसका मकसद है कि नासा ह्यूमंस को, इंसान को चंद्रमा पर लेकर जाए 2024 तक, वहाँ पर उनका परमानेंट सेटलमेंट भी करवाया जाए, सॉरी परमानेंट बेस बनाया जाए। एक परमानेंट बेस बनाया जाएगा जिसमें इंसान रुक सके वहाँ पे चंद्रमा के ऊपर में। और इसमें अभी तक तो खासकर आपको पता होगा कि हमने मेल को भेजा, पुरुष को भेजा है। पहली बार प्लानिंग चल रही है कि हम लोग पहली महिला को भी भेजेंगे चंद्रमा के ऊपर में। तो काफ़ी सारे ह्यूमंस को भेजने के बारे में, चंद्रमा को कॉलोनाइज़ करने के बारे में बेसिकली आप कह सकते हो ये बात की जा रही है।
आर्टेमिस प्रोग्राम के तहत। तो इस मिशन से क्या होगा, नासा का जो मेन मकसद है वो यह है कि हम लोग कुछ डिस्कवरी करेंगे, इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिलेंगे और भी बहुत सारे फ़ायदे मिलेंगे नासा को भी, प्लस और जो बाकी सारे दूसरे देश हैं उनको भी। लेकिन मैं आपको बता दूं इसका क्रिटिसिज्म भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। काफ़ी एक्सपर्ट्स का कहना यह है कि एंड वक्त पर जब सारे देश मिलकर काम करेंगे, लेकिन ये चंद्रमा पर पहुंच जाएंगे, ह्यूमंस को पहुंचाना शुरू करेंगे, परमानेंट बेस बना लेंगे, उसके बाद सारा क्रेडिट नासा के पास जाएगा कि नासा ने ये सारा काम करके दिखाया है। ठीक है, ऐसा भी सिनेरियो यहाँ पर आपको नज़र आता हुआ दिखेगा। खैर, इसका इम्पैक्ट भारत के ऊपर भी पड़ेगा। भारत, क्योंकि भारत अपनी खुद की चंद्रयान थ्री की तैयारी कर रहा है। आपको पता होगा चांद पर जाने की तैयारी हमारी चल रही है, चंद्रयान थ्री हम लोग लॉन्च करने वाले हैं। उसके अलावा गगनयान मिशन, हम लोग स्पेस में कुछ लोगों को ले जाने वाले हैं, तो हमारी जो तैयारी है वो भी है, तो उसके ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा। लेकिन तो इसके लिए राइटर बोलते हैं, जिन्होंने ये आर्टिकल लिखा है, उनने बोला है कि इम्पैक्ट भारत के ऊपर नेगेटिव पड़ेगा, इसलिए भारत को बजट बढ़ाना होगा अपने इसरो का। इसरो का बजट थोड़ा सा और बढ़ाओ ताकि इसरो नासा के साथ मिलकर भी काम कर सके और उसका चंद्रयान थ्री वाला जो प्रोजेक्ट है उसके साथ साथ यहाँ पे जो हमारा गगनयान वाला प्रोजेक्ट है वो भी हम कर सकें, क्योंकि हमारे ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ना चाहिए, हमारा जो इंटरेस्ट है हमारे उसके ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ना चाहिए, हमारा काम चलता रहे। ठीक है, वो पता नहीं परमानेंट है नहीं है, लेकिन हमारा इसरो तो परमानेंट है देश के लिए, उसको तो काम करना पड़ेगा। ठीक है, उसके साथ साथ इन्होंने बोला है कि जो प्राइवेट सेक्टर से वो आ सकते हैं। इसरो क्या कर सकता है, एक प्राइवेट सेक्टर को सीधा यहाँ पे नासा के साथ में कोलैबोरेट करवा सकता है, वो प्राइवेट सेक्टर इंडिया को रिप्रेजेंट करेगा, वो नासा के साथ मिलकर काम कर सकता है, इसरो अपना चंद्रयान थ्री और गगनयान मिशन पर काम करता रहे। और ये चीज़ें बिल्कुल सही भी हैं। तो कैसे इंपैक्ट पड़ेगा आर्टेमिस अकॉर्ड का, वो मैंने आपको समझाया। आर्टेमिस अकॉर्ड एग्जैक्टली क्या है वो यहाँ पे आप लोग क्लियर कर चुके हो। उसके बाद दोस्तों एक छोटा सा आर्टिकल और है जिसको जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट वाले सेक्शन के साथ में लिंक किया जा सकता है। बात की जा रही है कि भारत ने लगभग 664 के आसपास जो एनिमल्स की स्पीशीज़ हैं, जानवरों की अलग अलग प्रजातियां हैं, उनको अपने जानवरों वाला जो डेटाबेस है उसके अंदर और ऐड कर दिया है, और 339 जो टैक्सा हैं, जो प्लांट्स हैं, उनको अपने फ्लोरल वाले डेटा में ऐड कर दिया है। ये जो छः सौ चौंसठ नई जानवरों की प्रजातियां मिली हैं और तीन सौ उनतालीस नए प्लांट्स की प्रजातियां मिली हैं, ये सारी प्रजातियां 2022 की हैं। तो ये 2022 की प्रजातियां पाई गई हैं, ध्यान रखना। तो अभी 2023 का डेटा 2024 में आएगा, लेकिन ये 2022 का डेटा है। तो 2022 में जितनी भी डिस्कवरीज हुई हैं अलग अलग एनिमल्स और प्लांट्स की, इनमें से सबसे ज़्यादा जो डिस्कवरीज हुई हैं वो केरला से हुई हैं, ये यहाँ पर बताया गया। ठीक है, केरला का कंट्रीब्यूशन 14.6% के आसपास आपको ये देखने को मिलेगा, ऐसा हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर बोलते हैं। अब कौन कौन से जानवर मिले हैं उनके नाम दिए गए हैं, भाई इसको आप लोग खुद भी रीड कर सकते हो, मैं भी सीधा सीधा पढ़ूंगा ही, मुझे भी इन जानवर के बारे में नहीं पता है, बट रीड करूंगा तो आप यहाँ पर एक बार रीड कर सकते हो, इसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो यहाँ पर टाइम वेस्ट करने से अच्छा है कि आप खुद से यहाँ पर इसको रीड करना।
पीडीएफ में आपको आर्टिकल मिल ही जाएगा। लेकिन एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता सकता हूँ कि मैक्सिमम डिस्कवरीज कहाँ से हुई है? केरला से। उसके बाद दूसरा कर्नाटका हो गया, तीसरा तमिलनाडु हो गया, तमिलनाडु से भी कई सारी डिस्कवरी हुई है। फिर उसके बाद तमिलनाडु के बाद अंडमान निकोबार आइलैंड्स हो गए, वेस्ट बंगाल, अरुणाचल प्रदेश हो गया। यहाँ से सबसे ज़्यादा इन एनिमल्स और प्लांट्स की स्पीशीज़ के डिस्कवरी की गई हैं। ठीक है, अब जितना भी ये रिपोर्ट तैयार की गई है, पूरा डेटा तैयार किया गया है, इसमें ये सारा डेटा किसने कंपाइल किया है? देखो, जो यहाँ पर हमारे जानवरों का डेटा है, एनिमल की डिस्कवरी है, वो तैयार किया है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने। किसने? जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने। और जो प्लांट्स वाला डेटा है वो प्लांट्स के डिस्कवरीज का डेटा तैयार किया है बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने, बीएसआई ने। तो ZSI, BSI दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है ये आपने पता होना चाहिए। आओ एक एक करके समझेंगे, इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पता होगा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को लेकर upsc ने पहले सवाल पूछ लिया था, ऐसी आपसे जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को लेकर भी पूछा जा सकता है। तो zoological survey of India basically हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंडर में आने वाला एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको 1916 में बनाया गया था और ये एक नेशनल सेंटर है, यानी जितने भी जानवरों का सर्वे है उनके में उनके बीच में एक्सप्लोरेशन करना है, सारा डेटा इकट्ठा करना है, उनका कंपाइलेशन करना है, वो सारा काम जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का होता है। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का एक मेन हेडक्वार्टर कोलकाता में है, बाकी इसके 16 अलग अलग रीजनल स्टेशंस भी हैं जो कि देश में अलग अलग जगह पर स्थित हैं। देन उसके बाद में बात आती है बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया की, ये भी रेलिवेंट है। बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया अपने आप में ही एक सबसे उच्च लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है जिसका मेन काम है रिसर्च करना, और ये भी हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट के अंदर में आता है। और इसका मेन काम क्या है, जो भी हमारे प्लांट्स को लेकर, फ्लोरा को लेकर डेटा है वो सारा कंपाइल करना। और बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया को एस्टेब्लिश किया गया था, बनाया गया था 13 फरवरी 1890 में। बेसिक ऑब्जेक्ट यही था कि देश के अंदर जितने भी प्लांट रिसोर्स हैं उनको और ज़्यादा एक्सप्लोर करना, इनके ऊपर रिसर्च करना, नए नए प्लांट की स्पीशीज़ को आइडेंटिफाई करना। उसके बाद जो सर जॉर्ज किंग थे ना, ये उस समय पर रॉयल बोटेनिकल गार्डन के सुपरिटेंडेंट हुआ करते थे। इनको बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया का पहला एक्स ऑफिशियो ऑनरी डायरेक्टर के तौर पर अपॉइंट किया गया था। तो बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया के पहले डायरेक्टर कौन थे? वो थे सर जॉर्ज किंग, ये इनका नाम है। फिर देश की आज़ादी के बाद में ये जो डिपार्टमेंट है इसको सरकार ने अपनी खुद से पहचान दी। देन उसके बाद में इस डिपार्टमेंट का काम रहा है हमारे देश के कई सारे साइंटिफिक डेवलपमेंट के बेसिस पे। देन उसके बाद में इसके और ज़्यादा मतलब कह सकते हो इस बॉडी को हमने और ज़्यादा एक्सपैंड करना स्टार्ट कर दिया अलग अलग एरियाज़ में। तो आज के समय पर बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया कई सारे सेक्शंस के अंदर में काम करता है। उसका मेन काम है प्लांट स्पीशीज़ को लेकर एक्सप्लोरेशन करना, जैसे मैंने आपको बताया। प्लस यहाँ पे कई सारे जानवर ऐसे हैं जो कि काफ़ी खतरे में हैं, सॉरी कई सारे प्लांट्स ऐसे जो कि काफ़ी खतरे में हैं, उनके ऊपर रिसर्च करना, उनका डॉक्यूमेंटेशन तैयार करना, सर्वे करना, ये सारे मेन काम आज के समय में हमारे बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया के पास में है।
उसके बाद जो हमारे इंडियन प्लांट्स का, भारतीय जितने भी पौधे हैं, भारतीय जितने भी पेड़ पौधे हैं, उनकी प्लांट्स का जो नेशनल डेटाबेस होता है वो भी ये तैयार करता है। जैसे जिसमें हर्बेरियम हो गया, लाइव स्पेसिमेंट्स, बॉटनिकल पेंटिंग्स हो गए, दूसरे एग्जाम्पल्स हो गए, इन सब चीज़ों को लेकर एक डेटाबेस, पूरे देश का डेटाबेस तैयार करने का काम किया जाता है जोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के थ्रू। ठीक है दोस्तों, ये था यहाँ पे हमारा कंप्लीट आर्टिकल। तो ये इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको बेसिक चीज़ें बताई हैं। ठीक है, बाकी इस आर्टिकल को एक बार रीड खुद से भी कर सकते हो। कुछ एनिमल्स के नाम दिए गए हैं, जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, मैका है, कुछ बंदरों की नई प्रजातियाँ मिली हैं, चिड़ियों की नई प्रजातियाँ मिली हैं, मैमल्स की कुछ नई स्पीशीज़ मिली हैं, उन स्पीशीज़ के नाम यहाँ पर दिए गए हैं। ठीक है, कई सारी स्पीशीज़ हैं, तो इस वजह से पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवाऊंगा, वहाँ से आप लोग इस वाले आर्टिकल को एक बार रीड कर सकते हो। नाउ आते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन की तरफ। आज का प्रीलिम्स का क्वेश्चन क्या बोलता है, तो 2015 का क्वेश्चन था। क्वेश्चन था मॉडर्न साइंटिफिक रिसर्च के कॉन्टेक्स्ट में एक चीज़ है आइस क्यूब, एक पार्टिकल डिटेक्टर है जो कि साउथ पोल में लोकेटेड है। इसको लेकर तीन स्टेटमेंट्स हैं, बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो इसका स्टेटमेंट, इसका जो नीचे ऑप्शन दे रखे हैं इसमें सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, तीन, वन टू एंड थ्री, तीनों के तीनों स्टेटमेंट्स आपको सही देखने को मिलेंगे। यानी ये जो आइस क्यूब है ये दुनिया का लार्जेस्ट न्यूट्रिनो डिटेक्टर भी है। न्यूट्रिनो क्या होते हैं अभी थोड़ी देर मैंने आपको पहले बताया। उसके बाद ये एक पावरफुल टेलीस्कोप भी है जिसका मेन काम है अंतरिक्ष में जो डार्क मैटर है उसके बारे में सर्च करना। प्लस यहाँ पर इस पूरे डिटेक्टर को हमने आइस के अंदर में बरीड कर रखा है, आइस के अंदर में दबा रखा है। ठीक है, तो ये उस समय पर न्यूज़ में था जिसके बेसिस पर एक क्वेश्चन पूछा गया था। नाउ मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।